देश की जनता ने तीसरी बार एनडीए को पूर्ण बहुमत दिया है और तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री पद की शपथ ली है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अगले सौ दिनों का एजेंडा क्या है, पाँच साल का क्या एजेंडा है, हम जानते हैं Prayagraj वासियों से, इनसे ही सीधे बातचीत करने की कोशिश करते हैं। क्या स्थितियां लग रही हैं? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीसरी बार शपथ ली है, आ, क्या लगता है अगले सौ दिनों में देश कहाँ जाने वाला है?
देखिए, जो मोदी जी ने शपथ ली है, ये कंटिन्यूएशन में सरकार है, तीसरा टर्म है, तो इसमें हम ये कुछ ऐसा नहीं कह सकते कि पिछली सरकार ने ऐसा किया था अब आपको ऐसा करना है। ये कंटिन्यूएशन में है। जो मोदी जी ने पिछली बार जो काम अधूरे रह गए थे उन कामों को आगे बढ़ाना है। हाँ, कुछ विशेष चीज़ें होंगी जहाँ पर उनको फोकस ज़्यादा करना होगा। जो विकास के संबंधित जो पुराने कार्य चले आ रहे थे उनमें तीव्र गति लानी होगी। और अगर मैं बताऊं कि कुछ नए जो कार्यों को करना होगा, जो कहते हैं ना concentration of the wealth, economy का एक तक एक जगह पर जो केंद्रीकरण हो रहा है उसको थोड़ा सा डिस्ट्रीब्यूट करना होगा। ट्रिकल डाउन इकोनॉमी, यानी कि जो ऊपर से शुरू हो और जो अंतिम पायदान पे व्यक्ति खड़ा हुआ है वहाँ तक सारी सारी चीज़ें उसके पास तक पहुँचें, ऐसा होना सबसे आवश्यक है, जो मुझे लगता है कि समय की सबसे प्रमुख मांग है।
बहुत इंपॉर्टेंट बात इन्होंने कही कि नीचे तक विकास हो, गरीबी हटे। आ, तीसरी अर्थव्यवस्था के रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कहना है कि लाएंगे देश को।
जी बिल्कुल, जिस प्रकार भारत की जनता ने माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पे जो विश्वास जताया है और पुनः तीसरी बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनी है, तो हम बिल्कुल चाहेंगे, क्योंकि जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी पंडित दीनदयाल जी के जो सपना है अंत्योदय, अंतिम पंक्ति में बैठे व्यक्ति को भी लाभ मिले, उस पर कार्य कर रही है। और बिल्कुल जल्द ही और जिस प्रकार पिछले दस साल से माननीय प्रधानमंत्री जी कार्य कर रहे हैं, हमारा सपना है और हमारा प्रयास है दो हज़ार सत्ताईस तक विकसित भारत, और वो हम पूरा करेंगे।
लेकिन इस दफ़ा गठबंधन की सरकार हम कह सकते हैं पूर्ण बहुमत नहीं मिला है बीजेपी को, तो कोalition की सरकार है, दबाव होगा कामकाज पर।
नहीं, हमारे सहयोगी सब साथ में हैं और लगातार साथ कार्य कर रहे हैं और आगे भी माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में विकास कार्य आगे होते रहेंगे।
आप कुछ कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहूँगा, देश की जनता ने प्रधानमंत्री मोदी जी के ऊपर विश्वास किया है और प्रधानमंत्री जी जनता के विश्वास पे खरा उतरेंगे और जो भी ये दूसरे कार्यकाल में काम नहीं हो सके वो तीसरे कार्यकाल में ये अपना पूरा करेंगे। ऊपर से लेके नीचे तक, गरीब तबके तक इनकी सारी योजनाएं पहुंचेगी। हमको पूर्ण विश्वास है प्रधानमंत्री जी के ऊपर।
देखिए, सोशल मीडिया हो या फिर हम कहें कि राजनीतिक गलियारे में पीओके की भी चर्चा हो रही है, ट्रिपल एक, थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने की भी बात हो रही है, क्या लगता है?
आज जनता ने जो अपना निर्णय लिया और निर्णय लेकर उन्होंने ये दिखा दिया कि तानाशाही किसी देश में या कहीं भी तानाशाही नहीं चलती है। और यही एक नतीजा है कि आपने वाराणसी का देखा कि जो इतने बड़े मतों से जीता करते थे और आज वो कहाँ सिमट के नीचे आ गए। दूसरी जो अहम बात है कि 10 साल 10 साल तक जब उन्होंने कोई सही निर्णय नहीं ले पाए और अपने सहयोगी दल को ही उन्होंने वार किया, किसी को पलटू बोला, किसी को बोला दरवाजे बंद है, अमित शाह जी ने भी बोला, मोदी जी ने भी कहा, और आज उन्हीं की बदौलत बैसाखियों पे चलने का प्रयास कर रहे हैं।
आज उन्हीं की बदौलत अहंकार तानाशाही की बात ये कर रहे हैं, ऐसा दिखा कार्यकाल में।
हमें तब झूठे हैं। ये आज लंगड़ी लूली सरकार इनकी है, इनकी सरकार का कोई भविष्य नहीं है। ये सरकार आ, कभी भी धराशायी हो जाएगी क्योंकि इनका विजन नहीं है। ये इतने लोग हैं इसके अंदर शामिल है, अड़तीस लोग कहते हैं मैं अकेले चलूँगा, हमें सब फर्जी आदमी हैं।
लेकिन बीजेपी का तो कहना है कि महागठबंधन की सारी सीटें मिला दी जाए तो बीजेपी से कम रही।
देखिए हम आपको बताएं, अगर ये सरकार 50 सीट, ये सरकार ने बेईमानी की है, जिस तरीके से हर जगह कहीं चार सौ, कहीं पाँच सौ, कहीं चार हज़ार वोटों से हराया गया है, ये इनके पास कहीं विजन नहीं है। ये तो खाली आए थे नफरत फैलाने और पूरे देश के अंदर नफरत फैलाया, नफरत की राजनीति की, हिंदू को मुसलमान से लड़ाया, जात को जात नहीं मिला, क्योंकि आदमी ये देश प्रेम का, सद्भाव का, करुणा का है।
यही वजह है कि पूर्ण बहुमत नहीं मिला।
ये
लेकिन जब 10 साल कांग्रेस सरकार में रही और उसके बाद 14 में जब आई तो 44 सीटों में सिमट
देखिए हम आपको बताएं, ये ये किस पर आए थे कि हम पंद्रह लाख देंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, सब खोखला निकला, सारी बातें खोखली निकली। इनको सबसे बड़ा झटका हिंदुस्तान में मिला है अयोध्या। इनको दिखा दिया है कि राम की नहीं, ये सब राम के भी नहीं, राम के नाम पे ये वोट मांगते हैं। भारत भारत देश ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी भगवान के नाम से वोट मांगती है। पूरी दुनिया में कोई भगवान के नाम से वोट नहीं मारता। और मोदी जी खुद ये कहते हैं कि मैं भगवान हूँ, मैं तो किसी से जन्म नहीं लिया, हमें डूब के मरे ऐसे
क्या अयोध्या अयोध्या नगरी वासियों ने सबक सिखाया क्या?
ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, पहली बात तो कांग्रेस एकदम सुपड़ा साफ हो गया है, सौ सीट नहीं ला पाई, बात समझिए। पूरा अ, इंडिया गठबंधन जो था सब मिल के लड़े हैं, ठीक है, उसके बाद भी बीजेपी से टक्कर नहीं ले पाए हैं। हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जो हैं, अ, मोदी जी हैं, उन्हों उनके ऊपर देश की जनता ने विश्वास ज, ज, जगाया है और क्योंकि उन्होंने बहुत कार्य किए हैं, इतनी योजनाएं लाई हैं जिसका लाभ सबको मिला है, कोई भी तबके का हो, कोई भी धर्म का हो, कोई भी जाति का आदमी हो, चाहे वो उज्ज्वल योजना हो, ठीक है।
लेकिन इस बार गठबंधन की सरकार है, पूर्ण बहुमत की नहीं है, दबाव रहेगा क्या? कामकाज कर पाएंगे? सारे काम होंगे?
नहीं नहीं, कोई कोई दबाव नहीं रहेगा, सब खुशी खुशी काम होगा और अगली बार चार सौ पार, ये समझ लीजिए, अगली बार चार सौ पार।
अब अगली बार 400 पार, तो अगली बार 400 पर आप क्या कहना चाहेंगे?
इस पे ये कहेंगे, आप विपक्ष को लेकर सरकार बनाए हैं, मजबूत सरकार बननी चलनी चाहिए, मगर विपक्ष का जो सपना है, जो उनके एजेंडे थे कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, उनको भी कुछ लेके आप अच्छाई जो है वो भी अपने एजेंडे में शामिल करें उसको। भाई वोट जनता ने हिंदुस्तान को दिया है, हिंदुस्तान से अपेक्षा करिए कि हमको भी कुछ मिले। अब वो सरकार लेके बनाया गया है उनके साथ में, तो उनके भी कुछ जो सपने हैं वो पूरे करें।
निन्यानवे सीट लेके कांग्रेस तो ऐसा खुश हो रही है कि जैसे कि उन्होंने सरकार बना ली हो, सबके चेहरे
ये बात सही है कि इस बार के जो नतीजे आए उसमें सब खुश थे, जनता भी खुश थी, महागठबंधन वाले भी खुश थे, बीजेपी वाले भी खुश थे, और सबसे बड़ी बात चुनाव आयोग भी खुश था, ईवीएम का आरोप नहीं लगा साहब।
राहुल गांधी जी देश के,
देखिए ईवी ईवीएम का आरोप था, है और रहेगा, क्योंकि ईवीएम ईवीएम के अंदर जो है, जो बेईमानी सेट है, जो सेट है वो रहेगी।
अब की नहीं लगा
ईवीएम ईवीएम पे आरोप नहीं लगे इस बार।
देखिए, मैं स्पष्ट बात कहना चाहता हूँ, जनता ने जनादेश दिया है। संविधान के तहत किसी को सरकार बनाने के लिए दो सौ बहत्तर का आंकड़ा चाहिए, वो इन्होंने प्राप्त किया है। हाँ, भले ही इसमें कुछ क्षेत्रीय दलों का सहयोग है, इसका मतलब है कि केंद्रीय अस्मिता के साथ साथ क्षेत्रीय अस्मिता का भी यहाँ पर पूरा ध्यान रखा जाएगा, क्योंकि हम लोग सब लोग कोई दिल्ली में तो रहते नहीं हैं, उत्तर प्रदेश में रहते हैं। तो जैसे उत्तर प्रदेश का आदमी चाहता है अपना विकास हो, वैसे आंध्र का भी चाहता है, केरल का भी चाहता है, तो क्षेत्रीय अस्मिता।
भाई देखिए, सब सब सबका साथ सबका विकास ये होगा।
बिल्कुल, राज्यों का भी विकास।
भारतीय जनता पार्टी ने सबका विनाश किया। ये क्या बात करते हैं, हिंदू को हिंदू से लड़ा रहे हैं और जात को जात के नाम सबक।
सबक मिला, अयोध्या हारे, अयोध्या हारे,
अरे इतना बुरी तरीके से हार गए, जिसको जिसको पूरी दुनिया को मॉडल मॉडल दिखाया गया था अयोध्या राम मंदिर, उन्हीं ने राम ने इनको ऐसा मुंह पे तमाचा मारा कि जिंदगी भर ये कभी भूलेंगे नहीं।
अयोध्या के साथ अयोध्या के साथ साथ
जनता ने सबक सिखाया क्या?
देखिए, एक लाइन में पहले चीज, पप्पू फिर फेल हो गया है और पूरा विपक्ष मिला के, पूरा विपक्ष मिला के भारतीय जनता पार्टी के बराबर की सीट नहीं पा पाए हैं।
यही चीज का तो प्रयास किया गया, मगर जनता ने उनको विफल कर दिया।
लेकिन दोनों दोनों लड़कों ने बड़ी सीट हासिल की।
माननीय उन्होंने बहुत अच्छी सीट हो गए।
पप्पू ने पप्पू ने इनके अंदर घुस के इनके अंदर घुस के दुकान खोल दी है।
और सबसे बड़ी चीज देखिए, देखिए सबसे बड़ी चीज देखिए, पहले तो देखिए, पहले देखिए यहाँ सब लोग खड़े हैं, ये कांग्रेस की मानसिकता दिखा रहा है, कांग्रेस
झूठ बोल के इन्होंने गठबंधन में जीता है, झूठ बोल के, बोल के जीता है।
मोहब्बत की दुकान,
कांग्रेस की मानसिकता दिखा रहा है कि ये अनपढ़ जाहिल रहेंगे, कांग्रेस पढ़े लिखे नहीं है और अनपढ़ जाहिल रहेंगे।
बहुत नहीं, शांतिपूर्वक शांतिपूर्वक हम लोग चर्चा कर रहे हैं। तो अगले अगले पांच सालों में,
काश थोड़ा कांग्रेस वाले पढ़ लिए होते तो इनकी बुद्धि खुल गई होती, लेकिन पप्पू फेल हो गया।
अगले पांच सालों में, अगले पांच सालों में पीएम
अगले पांच साल में पप्पू फेल नहीं, पप्पू इटली भाग जाएगा अपनी नानी के पास। अगले पांच सालों में पप्पू इटली भाग जाएगा अपनी नानी के पास।
आप इनसे ये पूछ लीजिए ईवीएम ईवीएम पे कब इन लोग धरना प्रदर्शन करना शुरू करेंगे, कब शुरू करेंगे इनसे पूछिए।
इसका जीता जागता सबूत ये है, ईवीएम पे भी बता देते हैं, ईवीएम पे राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ने और हमारे सभी सहयोगी दल ने चौकीदारी की, रातों दिन धूप दिन रात 45 का टेम्परेचर के साथ खड़े रहे निगरानी के लिए कि कहीं किसी प्रकार की धांधली ना हो।
हमेशा तो इन्होंने ईवीएम पे धप्पा लगाया है। अब ईवीएम ठीक हो गया है।
उसका कारण उसका कारण ये है, उसका कारण यहाँ सीट मिल,
धांधली नहीं हुई ना, धांधली नहीं।
अभी विधानसभा चुनाव में देख लीजिएगा आप।
यहाँ हार जन, यहाँ हार और जीत जनता की है, जनता की यहाँ जीत हुई है। और राहुल गांधी जी जिनको इन्होंने भ्रम फैलाना 10 साल से भ्रम फैला रहे थे, आज वो पूरे देश के सबसे लोकप्रिय नेता हैं। ये एनआईएससी की रिपोर्ट है कि 36% लोकप्रिय नेता में राहुल गांधी जी ने दर्ज कराई और साथ साथ अपने जिस
आप इनसे ये पूछिए कि ईवीएम पे ईवीएम पे ये सवाल क्यों नहीं कर रहे हैं, ये ईवीएम पे बहस क्यों नहीं कर रहे हैं अभी तक?
बिल्कुल, इस बार का चुनाव जो रहा वो अपने आप में ऐतिहासिक चुनाव रहा। पूर्ण बहुमत भले ही किसी भी एक पार्टी को नहीं मिला हो, लेकिन हर पार्टी ने जश्न मनाया, चाहे बीजेपी हो, महागठबंधन हो, सभी ने जश्न मनाया। और बड़ी बात यह है कि इस बार चुनाव आयोग पर कोई भी आरोप नहीं लगे। बहरहाल Prayagraj वासियों से हमने जाना कि अगले पाँच सालों में और अगले सौ दिनों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एजेंडा क्या होगा। वीडियो जर्नलिस्ट संजीव मिश्रा के साथ अभिषेक पांडे, Bharat Express, Prayagraj.